Hi everyone, very good morning. मैं अश्विन, स्वागत है आप सभी का आज के इस Daily Vocab के सेशन में। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये सेशन नंबर फोर है। हाँ, मैं रोज़ ऐसे ही वीडियोस लेकर के आता हूँ आप सभी के लिए। रोज़ कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स आपके साथ डिस्कस किए जाते हैं। हाँ, चलिए आज के इस सेशन को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि आज कौन से वर्ड्स मैंने चूज़ किए हैं। सामने स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कौन-कौन से वर्ड्स लिए गए हैं। जो पहला वर्ड हमने चूज किया है for today session is mellifluous, ये एक एडजेक्टिव है। दूसरा वर्ड मास्टिकेट रखा गया, it is a verb. Third word जो हमने रखा है for today session it is crestfallen, ये भी एक एडजेक्टिव है लाइक मेलिफ्लुअस। और नंबर फोर पे मैग्नानिमस है, मैग्नानिमस भी एक एडजेक्टिव है। नंबर फाइव पे एग्जॉडस वर्ड है, एग्जॉडस एक नाउन है। खास तौर पे एग्जॉडस वर्ड का इस्तेमाल वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस के लिए किया जाता है। चलिए बारी-बारी से इनका डिस्कशन करते हैं। एक बात मैं आपको बता दूं कि आज शाम को सात बजे स्पीड टेस्ट नंबर टू का डिस्कशन किया जाएगा। लास्ट वीक में पहली एसटी कराई गई थी, आप उसे प्रैक्टिस टेस्ट कह सकते हैं, मॉक टेस्ट कह सकते हैं, स्पीड टेस्ट कह सकते हैं, कुछ भी आप कहें। तो एक ऐसा ही टेस्ट लास्ट वीक कराया गया था संडे को। आज भी, आज सैटरडे है तो आज उसका डिस्कशन कराया जाएगा एसटी नंबर टू का। और उसका जो कंटेंट है, जो पीडीएफ फाइल है, ऑलरेडी इंस्टीट्यूट के Telegram चैनल पे अपलोड की जा चुकी है, जिसका लिंक नीचे दिया हुआ है। अब अभी तक अगर आपने उसे डाउनलोड करके उसे सॉल्व ना किया हो तो इस सेशन के बाद डाउनलोड कर लें और सॉल्व कर लें, ताकि शाम के सेशन में आपका पार्टिसिपेशन बेहतर हो सके, आप मैक्सिमम नॉलेज को गेन कर सकें। चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं और पहले वर्ड को समझने का प्रयास करते हैं। मेलिफ्लुअस। मेलिफ्लुअस एक एडजेक्टिव है। आप कॉपी पेन साथ में रखें, मैं छोटी-छोटी बातें आपको बताऊंगा, आप उन्हें सुनते रहिएगा, नोट डाउन करते रहिएगा, ताकि आपको याद करने में बहुत सरलता रहे। मैं बड़ी ही सरलता से आपको मेलिफ्लुअस का मीनिंग बताता हूं। शुरुआत में देखिए जो एम ई एल आपको दिख रहा है, दिख रहा है ना एम ई एल, आप इसे सीधे मेलोडी से रिलेट करिए। मेलोडी, मेलोडियस, मेलोडी मतलब अच्छी धुन, और धुन का सीधा संबंध कान से है। अगर अच्छी धुन है तो वो कानों को प्यारी लगेगी, सुनने योग्य होगी। हाँ, तो मेलोडी, मेलोडियस, मेलिफ्लुअस। और ये कोई ट्रिक नहीं है सर, ये लॉजिक है। मतलब ऐसा नहीं है कि आप, अ, मेलिफ्लुअस को मेलोडी से रिलेट कर ले ताकि आपको याद रहे, नहीं, रिलेट करे क्योंकि रिलेटेड है। मेलोडी से ही मेलोडियस बनता है, उसी से ही मेलिफ्लुअस बनता है। आप synonyms में सीधे देखिए, पहले ही वर्ड मेलिफ्लुअस का मेलोडियस लिखा है, तो मेलिफ्लुअस क्या हुआ? एक ऐसी आवाज जो बहुत सुरीली हो, सुरबद्ध हो और कानों को प्रिय लग रही हो, मतलब स्मूथ वॉइस हो, प्लीजिंग टू ईयर हो, एक तरीके से जो बहुत अच्छी लगे आपके कानों को सुनने में। पढ़िए, अ मेलिफ्लुअस वॉइस और piece of music is smooth and gentle and very pleasant to listen to. मतलब एक ऐसा साउंड, एक ऐसी आवाज, ऐसा पीस ऑफ म्यूजिक जो बहुत स्मूथ है, जेंटल है और कानों को प्यारा लग रहा हो। सरल वर्ड है, सरल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है। हाँ, मैंने समझाने की कोशिश की है, आपको जरूर समझ में आया होगा। आप मेलिफ्लुअस को सीधे मेलोडियस से रिलेट करें क्योंकि रिलेटेड है। एग्जाम्पल नंबर वन को देखिए। It says, as I listened to my favorite poet read his writings. जब मैंने सुना कि मेरा फेवरेट पोएट अपनी लिखी हुई कुछ कविताओं को पढ़ रहा था, मैंने सुना, I was captivated. आप कहीं लिख लीजिए, कैप्टिवेट का मतलब चंगुल में फंसा लेना, गिरफ्त में कर लेना। कई बार क्या होता है कि दुश्मन आपको अपनी गिरफ्त में करता है और यहाँ पर किसी का, किसी की शैली, किसी का कविता कहने का तरीका, हाँ, सुर इतना प्यारा है कि इसके चक्कर में आप उसमें उलझ गए हैं, है ना। यहाँ पर आप अपने आप कैप्टिवेट हो गए हैं किसी की मधुर आवाज में। हाँ, तो यही लिखा है, I got captivated by the mellifluous flow of his voice. जिस तरीके से वो अपनी राइटिंग्स को पढ़ रहा था, you can take example of Kumar Vishwas. आप में से बहुत से लोग उनकी आ, कविता शैली के बहुत बड़े फैन होंगे। तो मेलु मेलिफ्लुअस फ्लो ऑफ वॉइस हुआ कि बहुत अच्छे तरीके से एक एक लाइन को, एक एक पंक्ति को पिरो करके उन्होंने कहा और आप उसमें बंध गए। प्रायः ऐसे केस में जब आप मंत्रमुग्ध हो जाए, यहाँ पर कैप्टिवेटेड का मतलब मंत्रमुग्ध होने से ही है, तो कैप्टिवेटेड का इस्तेमाल कम किया जाता है, इंचैंटेड का यूज ज्यादा किया जाता है। चलिए एग्जाम्पल नंबर टू भी देखिए। The singer with the mellifluous voice will win the talent contest. Contest किसी प्रतियोगिता को कहा जाता है, मतलब वो सिंगर जिसकी आवाज बहुत सुरीली होगी वही इस प्रतियोगिता को जीत पाएगा। तो कुल मिला के मेलिफ्लुअस का मतलब स्मूथिंग साउंड से हो सकता है, प्लीजिंग टू ईयर से हो सकता है। synonyms मेलोडियस, प्लीजेंट, आपको समझ में आ रहा होगा। आप फट से डलसेट को कहीं लिख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है आप सबके लिए। यूफोनियस में भी बहुत बढ़िया लॉजिक है, मैं बता रहा हूं, सुनिएगा। इसमें दो रूट वर्ड हैं, या यूं कहिए एक प्रीफिक्स है, एक रूट वर्ड है। एक है phone, P H O N, phone, phone से टेलीफोन, ग्रामोफोन, हाँ, कैकोफोनी, कैकोफोनस। फोन का मतलब आवाज से होता है। फोन, फोन किस लिए होते हैं? ताकि आपको सामने वाले व्यक्ति दो, जो दूसरी तरफ फोन कर रहा है उसकी आवाज सुनाई पड़े। तो फोन का मतलब आवाज। और, और, और ज्यादा जरूरी जो बात है वो सुनिए, ईयू, ईयू प्राय एक प्रीफिक्स है जिसका इस्तेमाल अच्छाई के लिए, प्रशंसा के लिए, तारीफ के लिए, खुशी के लिए किया जाता है। जैसे यूफोरिया, जैसे यूफेमिनेट, जैसे यूफेमिज्म, जैसे eulogy, E U L O G Y. मैं जो भी वर्ड्स बोल रहा हूँ लाइव चैट में भी लिख दूंगा मैं, आप वहां से भी देख लें। हाँ? तो यूलॉजी प्रशंसा करना किसी की, यूफोरिया बहुत अधिक खुश होना, हाँ? यूफेमिनेट किसी का गुणगान गाना। तो ई यू अच्छा प्रीफिक्स है जो कि प्रशंसा, तारीफ, मधुरता, इन सब के लिए इस्तेमाल होता है। तो यूफोनियस वो आवाज जो कानों को अच्छी लग रही हो, स्वीट हो गया। तो आपने synonyms में दो बहुत अच्छे synonyms पढ़े, एक डलसेट और दूसरा यूफोनियस। यूफोनियस में आपने ई यू नाम का रूट वर्ड भी देख लिया, प्रीफिक्स भी देख लिया, साथ ही साथ यूफेमिज्म, यूफेमिनेट, यूलॉजी, यूफोरिया, ये भी तमाम वर्ड साथ में काफी हद तक सीख लिए। फटाफट antonyms देखिए। पहला वर्ड है रॉकस। रॉकस का मतलब कर्कश आवाज से होता है। अब जब मेलिफ्लुअस का मतलब मधुर आवाज से है तो ऑपोजिट वही तो होगा जिसमें आवाज बहुत खराब हो, तो रॉकस कर्कश आवाज। कैकोफोनस, यहां भी देखिए फोन रूट वर्ड है, आवाज, और कैको का मतलब भद्दा, गंदा, खराब, इसी से कैकोग्राफी बनता है, रूट वर्ड है ये, सॉरी हाँ रूट वर्ड नहीं है ये, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। कैकोग्राफी, कैकोग्राफी का मतलब ही होता है जब आप लिख बहुत भद्दा रहे हो। देखिए कैको मतलब गंदा और ग्राफ का मतलब लिखना, ऑटोग्राफ, हाँ, ऑटोग्राफ, ए, एपिग्राफ, ग्राफ मतलब ही होता है सर लिखना। तो कैकोग्राफ का मतलब खराब लिखना। अब कैकोफोनस का मतलब जिसकी आवाज खराब हो यानी कि कर्कश हो, हार्श, तो आप समझ ही रहे हैं। तो इस तरीके से पहला वर्ड ओवर हो जाता है। मैंने भरसक प्रयास किया है आपको समझाने का, मुझे उम्मीद भी है कि आपको समझ में आया होगा। हाँ, कैसा लग रहा है आपको सेशन, आप जरूर मुझे बताते रहें। और फिर से मैं बता दूं, डलसेट को याद कर लें, मेलिफ्लुअस का तरीका याद कर लें, यूफोनियस को याद कर लें, यूफोनियस में जो ईयू प्रीफिक्स है उसको याद कर लें, रॉकस को याद कर लें और कैकोफोनस का कैको रूट वर्ड भी याद कर लें, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, वर्ड नंबर टू को देखते हैं। जो वर्ड नंबर टू हमने लिया है ये है मास्टिकेट। फिर से वही बात कि मास्टिकेट एक वर्ब है, क्योंकि जब टीई एंड में लगे भी किसी भी शब्द के टीई तो वो एक वर्ब बन जाता है, जैसे एडजुडिकेट, नेगोशिएट, कास्टिगेट, इनकार्सरेट और भी तमाम वर्ड्स। तो मास्टिकेट एक वर्ब है और राइट कॉर्नर पे आपको एक पिक्चर दिख रही है, एक गाय का मुंह दिख रहा है आपको, गाय दिख रही है और वो कुछ खा रही है। एग्जैक्टली यही इसका मीनिंग है। अगर आप गूगल करें इस वर्ड को तो उसमें इमेज सेक्शन में जब जाएंगे तो मैक्सिमम पिक्चर्स में आपको जानवर ही दिखेंगे। जानवरों का चारा खाने का तरीका क्या है, वो उसको चबाती हैं बहुत अच्छे तरीके से, इसको हिंदी में चुगाली करना भी कहा जाता है। तो मास्टिकेट का मतलब चीजों को खाना, इनटेक करना एक तरीके से, और खास तौर पे उसको चबा चबा कर खाना, डाइजेस्ट करना चीजों को चबा चबा कर खाना, मास्टिकेट करना। एग्जाम्पल देखिए, हाँ देखिए, तो चॉम्प विद टीथ मतलब दांतों से उसको चपर चपर करना, चबा चबा के खाना। च्यू आप जानते होंगे चेविंग गम इसी से बनता है, हाँ, चबाना जिसको कहा जा सकता है। तो मास्टिकेट का मतलब खाने से, चबाने से हो सकता है, किसी प्रोडक्ट को, फूड आइटम को इनटेक करने से है, खास तौर पे ढंग से चबाने से है, है ना, सीधे निगल जाने से नहीं है, चबाने से है। एग्जाम्पल देखिए, I masticate my food slowly so I can enjoy every bite, है ना, मैं अपने फूड को धीरे धीरे खाता हूं, चबाता हूं, इसीलिए, सो का मतलब इसीलिए, कंजंक्शन है, I can enjoy every bite, मैं हर निवाले का मजा ले पाता हूं। कहा जाता है ना, धीरे धीरे खाने को खाएं और एक एक निवाले का मजा लें, स्वाद लें। एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, It was gross watching the old man masticate his tobacco and then spit it out on the sidewalk. Sidewalk मतलब सड़क के किनारे, जिसे फुटपाथ भी कह सकते हैं। क्या हुआ, आप देख रहे हैं कि एक व्यक्ति पहले अपनी तंबाकू को, टोबैको को चबाता है, बहुत देर तक अपने मुंह में रखता है और बाद में उसे थूक देता है। स्पिट का मतलब ही होता है थूकना, स्पिट स्पिट इट आउट मतलब मुंह से बाहर निकाल के थूक देना बगल में। तो मास्टिकेट करता है, पहले वो चबाता है उसको। एग्जाम्पल नंबर थ्री देखिए, poor digestion can be caused by defective mastication of the food in the mouth. जैसे अगर किसी का डाइजेशन खराब है तो उसके पीछे तर्क ये भी हो सकता है कि उसने खाने को चबा चबा के नहीं खाया था, सीधे वो निगल गया था या ढंग से नहीं चबाया था, जिसकी वजह से उसका डाइजेशन जो है वो बिगड़ गया है। मास्टिकेशन यहाँ लिखा है, ये मास्टिकेट का नाउन वर्जन हो जाएगा। जब टी आई ओ एन लग जाए तो शब्द एक नाउन बन जाता है। अब synonyms देखिए, चेव, नौ और निबल। निबल, नौ, चेव तीनों का मतलब चबाने से होता है, कुतर कुतर कर खाने से होता है, धीरे धीरे चबाने से। अब antonyms देखिए, स्वॉलो, गल्प, इनका मतलब निगल जाने से है। जैसे बहुत सारे रेप्टाइल्स होते हैं, वो अपने फूड को पहले निगल जाते हैं और पेट में उसको सीधे डाइजेस्ट करते हैं, है ना। तो वो निगलना हो गया और मास्टिकेट का मतलब मुंह में चबाना धीरे धीरे, हाँ? तो ऑपोजिट स्वॉलो हो जाएगा, गल्प का मतलब भी निगल जाना हो जाएगा, हड़प जाना एक तरीके से। तो ये था आज के सेशन का वर्ड नंबर टू, है ना। कैसा लगा? आगे चलते हैं, आगे और आगे वर्ड्स को पढ़ लेते हैं।
वर्ड नंबर थ्री जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है वो है क्रेस्ट फॉलन। देखिए, मैं हर सेशन में यही कोशिश करता हूं और आगे के भी हर सेशन में यही कोशिश करूंगा कि अच्छे वर्ड्स में लेकर आऊं, उन्हें समझना समझाना चाहे इजी हो चाहे सर कठिन हो, वो एक बेकार की बात है, है ना। ये नहीं कि किसी वर्ड जिसको समझाना सरल हो मैं सिर्फ उसी वर्ड को पढ़ाऊं, नहीं, मैं अपने हिसाब से इंपॉर्टेंट वर्ड्स को आपके सामने ला रहा हूं, आगे भी यही करूंगा। फिर उन्हें समझना समझाना सरल हो या थोड़ा सा मुश्किल हो, वो एक अलग बात है। हमें हर वो कंटेंट आना चाहिए जो इंपॉर्टेंट है, बी इट इजी और डिफिकल्ट। कैसा लग रहा है आप सभी को सेशन जरूर बताएं, और इस वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक ना किया हो तो प्लीज़ लाइक कर दें। अगर आप डिसलाइक कर रहे हैं तो रीज़न भी स्पेसिफाई कर दें, और चाहे तो अपना कमेंट भी दे सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी कर सकते हैं। चलिए क्रेस्ट फॉलन को पढ़ते हैं। एडजेक्टिव है। राइट कॉर्नर पे एक पिक्चर आपको दिख रही है, एक व्यक्ति अपने चेहरे पे हाथ रखे हुए जो जेस्चर वो दिखा रहा है वो उदासी का है, खिन्नता का है, हाँ, दुखी होने का, ऐसा लगना कि आपसे अब कुछ भी नहीं हो सकता है। तो क्रेस्ट फॉलन का एग्जैक्टली यही मतलब है। जब आप दुखी हैं, निराश हैं, उदास हैं, जब आपको लग रहा है और नथिंग विल इंप्रूव नाउ, कुछ भी अब सुधरेगा नहीं, everything has gone bad and nothing will improve now. Example number one देखिए, the little boy was crestfallen when he discovered Santa Claus was not real. हाँ, जैसे बच्चों को लगता है कि सांता हमें गिफ्ट देता है, सांता बहुत काइंड है, सांता वास्तव में होता है। अब एक छोटे से बच्चे को बाद में पता चलता है कि सांता होता नहीं है, हाँ, Santa Claus was not real, तो वो क्या होगा, वो बहुत उदास हो जाएगा, प्राय रोने लगेगा, है ना, कि ये क्या हुआ। तो क्रेस्ट फॉलन हो गया एक तरीके से। एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, after losing comrades in battle. Comrades बोलते हैं उन जवानों को जो आपके साथ में किसी लड़ाई में हिस्सा ले रहे हो। तो अपने जवानों को खो देने के बाद, यहां पर आफ्टर एक प्रेपोजिशन है और लूजिंग जो है वर्ब की आईएनजी फॉर्म और जीरंड बनकर आया है। नियम है ना, प्रेपोजिशन के बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है। तो युद्ध में अपने जवानों को खो देने के बाद several crestfallen soldiers cried in their tents. जो बाकी सोल्जर्स बच के जो कि बहुत निराश, उदास, दुखी थे, तो वो अपनी अपनी टेंट्स में जब वापस लौटते हैं तो बहुत रोते हैं, बहुत दुख का अनुभव करते हैं, तो क्रेस्ट फॉलन हो जाते हैं वो। इस एग्जाम्पल नंबर थ्री को देखिए। मैंने देखिए मैक्सिमम एग्जाम्पल्स इसलिए देने की कोशिश की है ताकि way to use a word भी आपको पता चले। अक्सर लोग वर्ड बताते हैं, मीनिंग क्लियर करेंगे आपको, रिलेशन होगा वो भी दिखाएंगे, synonyms antonyms दिखाएंगे, लेकिन नेचर ऑफ यूज को लेकर के कुछ क्लियर नहीं किया जाता। कहाँ उसे यूज करते हैं, क्या उसका सेंस हो सकता है, way of use, nature of use, ये अक्सर मिसिंग होता है। मैं इसी चीज को चाहता हूं कि मिसिंग ना रहे। The young politician was crestfallen after not winning the elections. जब चुनाव नहीं जीत पाया वो व्यक्ति तो वो युवा नेता जो है बहुत ज्यादा उदास हो जाता है। ये कोई खुशी की तो बात नहीं है कि आप चुनाव हार जाए, है ना, दुख वाली ही बात है, तो बहुत दुखी हो जाता है। synonyms को रीड आउट करिए। डिजेक्टेड, डिजेक्टेड डिजेक्शन से बना है। डिजेक्शन का मतलब ही होता है हताशा या निराशा। वो भी गॉन मतलब बहुत ज्यादा दुखी होना, दुख में होना, वो मतलब ही होता दुख। डिसहार्टेंड, हार्टेंड, डी आई एस जब प्रीफिक्स के रूप में लग जाएगा तो मीनिंग तो नेगेटिव ही हो जाएगा ना। डिसहार्टेंड का मतलब है आपके हृदय पर गहरा आघात हुआ है, आप बहुत दुखी हुए हैं। हाँ? डाउन कास्ट मतलब बहुत निराश होना, बहुत नीचे आप देख रहे हैं। कास्ट का मतलब अपनी नजरों को डालना भी होता है। तो जब आप सुखी हैं, कॉन्फिडेंट हैं, तो आप नजरें मिलाएंगे, सामने देखेंगे। लेकिन जब आप बहुत दुखी हैं तो अक्सर दुखी व्यक्ति सिर को नीचे करते हुए चलता है ना, निराशा में वो अपने सिर को झुका लेता है। तो downcast. Be in a funk, be in a funk का मतलब ही होता है दुख में होना, तकलीफ में होना। It is an idiom, तो आप इसे स्पेशल मेंशन दीजिए और जरूर याद कर लीजिए। ये थे क्रेस्टफॉलन जिसका मतलब था दुखी, एंग्विश्ड, डिस्ट्रेस्ड, डिप्रेस्ड, और ये उसके synonyms थे। antonyms में वो वर्ड्स आएंगे जिनका मीनिंग होता हो खुशी से, उत्साह से, सुख से, उमंग से। तो इलेटेड, इलेटेड इलेशन से बना है। इलेशन का मतलब ही होता है जब आपको लगे कि आप सातवें आसमान पर हैं, मतलब बहुत खुश हैं। एग्जुबरेंट एक अच्छा वर्ड है, आप इसे जरूर नोट डाउन कर लें, एग्जुबरेंट, खुशी से। और ऑन क्लाउड नाइन एक ईडियम है जिसका मतलब होता है सातवें आसमान पर होना, बहुत ज्यादा खुश होना, बहुत ज्यादा सुख में होना। तो ये था वर्ड नंबर टू थ्री जिसका मैंने आपको मीनिंग बताया, एग्जाम्पल्स दिए, और बहुत जरूरी बात कि मैंने कुछ अच्छे synonyms और antonyms भी दिए, साथ ही साथ आपको दो ईडियम्स भी आपको साथ में मैंने यहाँ पर दिए। अब आगे बढ़ते हैं, अगले वर्ड नंबर फोर को भी पढ़ लेते हैं, जानते हैं उसका क्या मीनिंग है। वर्ड नंबर फोर जो हमने आज के लिए रखा है वो है मैग्नानिमस। देखकर आप इसे भी समझिए कि ओ यू एस लगा है तो ये भी एक एडजेक्टिव हुआ। मैं बहुत सरल शब्दों में आपको बताता हूँ, वैसे राइट कॉर्नर पे पिक्चर भी है, उससे भी क्लियर हो जाएगा। मैं और अच्छे तरीके से बताता हूँ। जो इसके शुरुआत में प्रीफिक्स के तरीके से एम ए जी एन आपको दिख रहा है, इसका मतलब ही होता है बड़ा, भव्य। जैसे मैग्नीफाई, मैग्नीफाई करना, भव्य बना देना, बहुत सुंदर तरीके से पेश करना, मैग्नीफाइड, मैग्निफिसेंस।
मेरी बात आप समझ रहे हैं? मैग्निफिसेंट, शानदार, भव्य जिसको कहा जा सकता है। तो एम ए जी एन का मतलब ही बड़ा, शानदार, इससे हो सकता है। अब बड़ा का मतलब ये नहीं कि कोई जो है वो राक्षस जैसा बड़ा हो, नहीं, बड़े का मतलब अच्छा लगे जो, जैसे बहुत बड़े बड़े सेट्स हों, कोई टीवी सीरियल की शूटिंग होनी हो या मूवी की शूटिंग होनी हो तो बहुत बड़े बड़े सेट्स लगाए जाते हैं। तो क्या उनको देख करके आपको डर लगता है या गुस्सा आती है, घिन आती है? नहीं सर, आप ना बहुत खुशी के, बहुत मतलब आश्चर्यचकित हो जाते हैं उनकी भव्यता और सुंदरता देख करके। भव्य शब्द हमेशा से सकारात्मक है। हाँ, तो एम ए जी एन को आप दिमाग में रखिए, सब सरल हो जाएगा। मैग्नानिमस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, यूज बहुत ज्यादा होता है। मतलब पेपर ले लीजिए, रियल लाइफ ले लीजिए, इस वर्ड से आपको पूरी लाइफ बहुत बेनिफिट मिलेगा। एक्सक्यूज मी, मैग्नानिमस मतलब वेरी जेनरस और फॉरगिविंग। जेनरस मतलब उदार, और खास तौर पे उदार एक ऐसा व्यक्ति, जेनरस मतलब एक इस प्रकार का उदार व्यक्ति की पैसे का बहुत मोह जो ना करता हो, आ? कंजूस मतलब जो ना हो। फॉरगिविंग, फॉरगिव का मतलब होता है माफ कर देना, तो जो दयावान हो। अनसेल्फिश मतलब जो स्वार्थी ना हो। तो इन तीन वर्ड से आप मैग्नानिमस का पूरा मीनिंग समझ गए होंगे। जो उदार है यानी कंजूस नहीं है, फॉरगिविंग जो माफ कर देगा यानी कि सजा देने में यकीन ना रखता हो, अनसेल्फिश जो स्वार्थी ना हो यानी कि परोपकारी हो। अब राइट कॉर्नर की पिक्चर को देख लीजिए, एक लड़का दो व्यक्तियों पर बंदूक ताने है, है ना, गन पॉइंट पे लिए है उनको, और वो दोनों लोग जो है उसे एक फूल दे रहे हैं। तो वो लोग मैग्नानिमस हैं, मतलब सामने वाला व्यक्ति जब आपके साथ सही से पेश ना आए उस वक्त भी आप अपनी उदारता को, आप अपनी सौम्यता को, अच्छाई को ना त्यागे, मैग्नानिमिटी को दिखाएं, हाँ, शालीनता को, सभ्यता का परिचय दें, यही कहा जाता है मैग्नानिमस होना। जैसे आपने एक कहानी सुनी होगी कि एक साधु स्नान करने के बाद सीढ़ियों से ऊपर चढ़ता है और रोज उसे एक बिच्छू काट लेता है, और रोज वो साधु जो है वो बिच्छू को उठा करके किनारे रख देता है। उसका शिष्य पूछता है, उन साधु का शिष्य ये पूछता है कि महाराज ये बिच्छू रोज आपको काटता है, लेकिन रोज आप इसे जो है किनारे कर देते हैं, दंड क्यों नहीं देते, मार क्यों नहीं देते आप इसे? तो क्या कहते हैं वो पूज्य साधु, वो यही तो बोलते हैं कि ये बिच्छू का स्वभाव है कि वो काटेगा, डंक मारेगा, और मैं साधु हूं, संत हूं, मेरा स्वभाव है कि मैं परोपकार करूंगा, दया दिखाऊंगा, मानव हूं, मानव का सबसे अच्छा जो गुण है, धरोहर है, आभूषण है, वो उपकार है, परोपकार है, शालीनता है, सभ्यता है, दया है।
तो वो मैग्नानिमिटी दिखाते हैं वो साधु, उनका जो बिहेवियर है वो मैग्नानिमस है, यही मीनिंग है। एग्जाम्पल पढ़िए, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड और बहुत ही बेनिफिशियल वर्ड है ये आपके लिए। एग्जाम्पल नंबर वन देखिए, डिस्पाइट द स्लर्स, स्लर्स का मतलब कीचड़ से, आरोप से हो सकता है, made against him by his opponent, उसका प्रतिद्वंदी, ओपोनेंट जो किसी अखाड़े में आपके खिलाफ लड़ रहा हो, तो जब उसका प्रतिद्वंदी उसके खिलाफ बहुत ही उल्टी सीधी बातें, है ना, कीचड़ उछालता है, इन सब के बावजूद भी the boxer was magnanimous enough to praise his competitor. मतलब ओपोनेंट जो है वो बॉक्सर पे उल्टी सीधी बातें बोलता है, कीचड़ उछालता है, लेकिन फिर भी वो जो बॉक्सर है वो उदार है और अपने कॉम्पिटिटर को, उसी को जो उस पर कीचड़ उछाल रहा है, उसकी प्रशंसा भी कर रहा है। तो सिर्फ बहुत ही ज्यादा मन का उदार व्यक्ति ही ऐसा कर सकता है। मैग्नानिमस का यही मीनिंग है। आप बहुत शांत स्वभाव के हो, बहुत बड़ा दिल हो आपका, बड़े हृदय वाला, बड़े दिल वाला। एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, इवन दो द डिफेंडेंट, अब डिफेंडेंट वर्ड जो है लीगल वर्ड है, कोर्ट में जब कोई केस फाइल किया जाता है तो वहां दो पक्ष होते हैं। एक पक्ष होता है जो आरोप सिद्ध करना चाहता है, प्रोसिक्यूशन बोलते हैं उसको, प्रोसिक्यूट करना मतलब सजा देना, तो आरोप सिद्ध करने वाला सजा ही तो चाहता होगा दिया जाए। और एक होता है डिफेंडेंट, डिफेंड करने का मतलब बचाने से होता है। एक अभियोजन पक्ष होता है प्रोसिक्यूशन, और दूसरा डिफेंडेंट मतलब बचाव पक्ष जिसको कहा जा सकता है। तो यद्यपि, इवन दो एक कंजंक्शन है यहां पर, the defendant had broken the law, नियम का उल्लंघन किया था बचाव पक्ष ने, द मैग्नानिमस जज, उदार जज ने gave him the lightest sentence possible. बहुत बढ़िया इंग्लिश लिखी है मैंने, वैसे आपको भी ठीक लग रही होगी। वो उदार जज जो है फिर भी, जबकि बचाव पक्ष जो है नियमों का उल्लंघन करता है, इसके बावजूद भी जज बहुत उदार होता है और बहुत ही हल्की सजा देता है। लाइटेस्ट का मतलब बहुत ही हल्की, लाइट मतलब हल्का, और सेंटेंस वर्ड को लिख लीजिए ना मालूम हो, सजा के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो कम से कम सजा देता है। फिर भी वो जज महोदय जो हैं डिफेंडेंट के नियमों का उल्लंघन करने के बावजूद भी कम से कम सजा ही देते हैं। ये था एग्जाम्पल नंबर टू। synonyms देख लीजिए, जेनरस उदार, उदार खासतौर पे जो पैसे खर्च करने में बहुत संकोच ना करे। कंपैशनेट, कंपैशन से बना, कंपैशन का मतलब दया होता है तो दयावान। फॉरगिविंग, फॉरगिव से बनता है माफी। काइंड हार्टेड दयालु हृदय वाला। लार्ज हार्टेड बड़े बड़े हृदय वाला, बड़े दिल वाला जिसको कहा जा सकता है। अब antonyms देखिए, पहला वर्ड जो रखा है मैंने बहुत अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट है, विंडिक्टिव। विंडिक्टिव उसको बोलते हैं जो बहुत अग्रेसिव हो, रिवेंजफुल हो, स्पाइटफुल हो, रिसेंटफुल, ये सब के सब एक दूसरे के सिनोनिम है। विंडिक्टिव, रिसेंटफुल, स्पाइटफुल, हम्म, इन सब का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो बदला लेना चाहता है, जो बहुत क्रूर है, जो बहुत उग्र है, किसी भी सूरत में उसकी डिक्शनरी में माफी नाम की चीज एग्जिस्ट नहीं करती। मैग्नानिमस में जो परोपकारी व्यक्ति होगा दूसरे की सजा को, गलतियों को माफ भी कर देगा, और जो विंडिक्टिव है वो माफ क्यों करेगा, वो तो बदला लेना चाहेगा, रिवेंजफुल है ना वो। और माइजरली, अगर कोई व्यक्ति मैग्नानिमस है तो दूसरे की मदद भी करेगा, मदद करने वाला व्यक्ति दयावान और उदार होता है। तो माइजरली वो व्यक्ति जो बहुत कंजूस हो, दूसरे की मदद बिल्कुल भी ना करे। पिटी मतलब जो छोटी छोटी बातों को लेकर उलझ जाए, है ना, बहुत तुच्छ मानसिकता वाला व्यक्ति पेटी कहा जाता है। जो भी वर्ड्स आपको इसमें अच्छे इंपॉर्टेंट लगे हो, अपनी कैपेबिलिटीज के हिसाब से उनको जरूर नोट करते हुए चले आप हमेशा से। चलिए आज के सेशन के लास्ट वर्ड को भी पढ़ लेते हैं। लास्ट वर्ड को बताने से पहले फिर से मैं वो बात कहूंगा कि आज शाम को मॉक टेस्ट नंबर टू का डिस्कशन होगा समवेयर अराउंड सेवन ओ क्लॉक, तकरीबन सात बजे के आसपास। एसटी को ऑलरेडी Telegram चैनल पे डाल दिया गया है, जिन भी लोगों ने अभी तक डाउनलोड ना की हो, लिंक जो है चैनल का वो वो वीडियो के नीचे ही दिया गया है, आप उसे डाउनलोड कर लें, सॉल्व कर लें और फिर शाम को मिलेंगे और इसका लाइव डिस्कशन किया जाएगा। चलिए लास्ट वर्ड को पढ़ लेते हैं, एक्सोडस। मैंने शुरू में कहा था कि जो लास्ट वर्ड एक्सोडस होगा, नाउन होगा, वो एक वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस में यूज किया जाता है। राइट कॉर्नर पे आपको एक पिक्चर दिख रही है, एक बहुत सारे लोग एक रास्ते पर किसी दिशा की ओर चले जा रहे हैं। यही तो देख रहे हैं कि बहुत से लोग एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की ओर मूव कर रहे हैं, यही एक्सोडस है। जब भारी संख्या में लोग पलायन करें, जैसे अभी लॉकडाउन हुआ तो बहुत संख्या में अलग-अलग राज्यों से मजदूरों ने पलायन किया अपने अपने घरों के लिए, वो एक्सोडस है। अगर कोई एक दो चार व्यक्ति जा रहे हैं तो वो एक्सोडस नहीं है। जब एन नंबर ऑफ लोग जा रहे हैं तो वो एक्सोडस है। भारी संख्या में जब लोग किसी स्थान विशेष से मूव कर जाएं तो ये उनका डिपार्चर एक्सोडस कहा जाता है। हिंदी में आप इसे पलायन कहते हैं, हम्म, है ना, स्केप बोल सकते हैं। फिजिक्स में पलायन वेग होता है, escape velocity. Mass departure of people from a place, ये इसका मीनिंग है। मास का मतलब मैं कई बार बताता रहता हूं, भारी संख्या से हो सकता है। तो जब भारी संख्या में लोग किसी स्थान विशेष को छोड़ करके जाएं तो वो ही एक्सोडस है। Example number one, because of the exodus of, because के बाद जब ऑफ लगा है तो it has become a preposition, ना लगा हो केवल because हो तो वो एक कंजंक्शन है। तो यहां because of क्या है, प्रेपोजिशन है, ऑफ लग गया प्रेपोजिशन हो गया।
जहां जहां ऑफ लगेगा प्रेपोजिशन, जैसे in spite of, in lieu of, instead of, ये सब प्रेपोजिशंस हैं। तो because of the exodus of so many refugees, refugees जो लोग शरण ले रहे हो, फ्रॉम द फ्लडेड एरियाज, बाढ़ वाले एरियाज, चूंकि भारी संख्या में रेफ्यूजीज जो है बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों से पलायन कर रहे थे, the town's public shelters were filled with overflowing. इसकी वजह से जो कस्बों के पब्लिक शेल्टर्स थे वो बहुत ज्यादा भर गए, इतना भर गए कि ओवरफ्लो हो गए। पहले से ही वहां पर कुछ लोग होंगे, फिर फ्लडेड एरियाज में से बहुत सारे रेफ्यूजीज भी चल करके भाग करके उन्हीं शेल्टर्स में पहुंच गए होंगे, तो वहां पहले से ही बहुत भीड़ थी, अब और ज्यादा भीड़ बढ़ गई। ये मीनिंग है इसका। एग्जाम्पल नंबर टू को देखिए, tired of the hardships of farming. Hardships का मतलब कठिनाइयों से, तकलीफों से, फार्मिंग का मतलब खेती करने से है। कोई कह रहा है कि बहुत से लोग खेती में जो समस्याएं आती हैं, दुनिया भर के चैलेंजेस आते हैं, उनसे थक कर, उनसे थक कर। यहां पर जो टायर्ड ऑफ आप देख रहे हैं, ये पर्टिकुलर सेंटेंस पास्ट पार्टिसिपल का यूज करके लिखा गया है। टायर्ड यहां पर, अ, पास्ट पार्टिसिपल है। Many families have made an exodus from the countryside to the city. Countryside का मतलब है दूर दराज के एरिया, खासतौर पे जो ग्रामीण एरिया होते हैं उन्हीं को कंट्री साइड कहा जाता है। तो बहुत से लोग जो हैं अब अपने अपने गांवों को छोड़ करके भाग रहे हैं वहां से और शहरों का रुख कर रहे हैं, है ना। चलिए, मैंने जो टायर्ड ऑफ बताया है, पास्ट पार्टिसिपल का लॉजिक बताया है, है ना, उसे जरूर मेंशन करें। अगर आपने पास्ट पार्टिसिपल ना पढ़ा हो तो अपनी अपनी बुक से पढ़ें उनको। synonyms देखिए, डिपार्चर समझ रहे होंगे, माइग्रेट का ना जाना, हालांकि माइग्रेशन किसी भी प्रकार का हो सकता है, कोई जा रहा है तो भी माइग्रेशन, कोई आ रहा है तो भी माइग्रेशन। तो बेहतर हो कि आप माइग्रेशन के आगे ई लगा ले, ई माइग्रेशन, ई से एग्जिट हो जाएगा तो जाने की बात हो जाएगी। एग्रेशन एक नया वर्ड हो सकता है, अच्छा वर्ड हो सकता है, मार्क कर लें इस पे, इसे स्पेशल अटेंशन दे। एग्रेशन का मतलब भी भारी संख्या में पलायन से है। अब antonyms, अब जब एग्जॉडस का मतलब किसी स्थान विशेष को छोड़कर जाने से है, तो antonyms क्या होगा? किसी स्थान विशेष में आ जाने से, इनफ्लक्स। अब आप ध्यान से देखिए ना, I N इन लिखा है, इन का मतलब ही अंदर आने से होता है, तो इनफ्लक्स का मतलब भारी संख्या में आने से। जैसे कुछ वक्त पहले मैंने क्लोज टेस्ट का एक सेशन लिया था रोहिंग्याज माइग्रेंट्स को लेकर, मैंने वहां एक लाइन लिखी थी इनफ्लक्स ऑफ रोहिंग्याज, मतलब रोहिंग्याज का आना, आगमन जिसको कह सकते हैं। इमिग्रेशन, ये माइग्रेशन के आगे जब I am लग गया तो इमिग्रेशन हो गया, आई से इन करने की बात होगी, क्योंकि ई माइग्रेशन बाहर जाने से, तो इमिग्रेशन मतलब अंदर आने से हो सकता है। ये था आज के सेशन का पांचवा वर्ड।
तो आज के इस मॉर्निंग सेशन के लिए इतना ही। हर रोज इसी तरीके से वोकैब आएगा और आप याद रखिए, यकीन मानिए, अगर आपने जैसे जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ इसी सामान्य रफ्तार से सब कुछ पढ़ा तो एक समय के बाद सिक्स मंथ्स वन ईयर, हाँ, आपकी वोकैब जो है बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप अगर जैसे इस वीडियो को तब देख रहे हो जब 50 सेशंस मैंने इसके रिकॉर्ड कर लिए हों, फिर आपको लगे कि मैं एकदम से देख लूँ, नहीं, आप एक दिन में एक या हद से हद दो सेशंस ही देखें। बहुत ज़्यादा बर्डन लेना ठीक नहीं है, फिर चीज़ें आपसे अच्छी नहीं होंगी, है ना। आप लगातार चलें, बहुत रफ्तार में चलना इतना आवश्यक नहीं होता जितना आवश्यक होता है लगातार चलना। तो आज के लिए इतना ही। शाम को सात बजे इवनिंग में आज ही स्पीड टेस्ट नंबर टू का डिस्कशन कराया जाएगा, तब मिलेंगे। तब तक के लिए अपना अपना ध्यान रखें। Bye bye, take care, have a good day, thank you.